नमस्कार, papa mummy kitchen dot com में आप सभी का स्वागत है। गर्मियों का मौसम आ गया है और गर्मियों के मौसम में कोल्ड ड्रिंक पीना सभी को पसंद है। मार्केट से जब हम कोल्ड ड्रिंक ला के पीते हैं तो उसमें बहुत तरह के कलर्स, आर्टिफिशियल फ्लेवर्स और प्रिजर्वेटिव मिले होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। गर्मियों के मौसम में कैरी मार्केट में बहुत ही अच्छी मिलती है। इस कच्ची कैरी का आज मैं आपको शरबत बनाना बताऊंगी। इस कैरी का शरबत बना करके यदि आप फ्रिज में रखेंगे तो पूरी गर्मी इसका आनंद ले पाएंगे। तो आइए कच्ची कैरी का शरबत बनाना शुरू करते हैं। कैरी का शरबत बनाने के लिए हमने तीन कैरी ली है। वजन में लगभग ये पाँच सौ ग्राम कैरी है। तो इस कैरी का छिलका निकालना ज़रूरी है। सबसे पहले इसका छिलका निकाल लेते हैं। तो इसके ऊपर जो आँख होती है इसको निकाल लेते हैं इस तरह से। और इसे आप चाहे तो चाकू से भी छील सकते हैं, तो इस तरह से पिलर से भी आप छील सकते हैं। पिलर से भी आराम से छील करके तैयार कर सकते हैं। अभी क्या गर्मी का सीज़न आ गया है तो गर्मी के सीज़न में मार्केट में कैरी बहुत ही अच्छी आने लग गई है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, कैरी जब भी आप शरबत के लिए लें कच्ची कैरी लें। कच्ची कैरी होगी तो उसका शरबत बहुत ही अच्छा बनेगा। पकी हुई कैरी में क्या खटासी कम पड़ जाती है, खटासी कम हो जाती है तो फिर उसका शरबत अच्छा नहीं बनता है। इसलिए आप कच्ची कैरी का शरबत बनाएंगे तो शरबत बहुत स्वादिष्ट बनेगा। और गर्मियों के मौसम में क्या कैरी का शरबत बॉडी को ठंडक भी देता है। तो ये गर्मी जैसे ही आती है उसी समय बना करके रख देना चाहिए। अभी तो क्या होली भी आ रही है तो घर में गेस्ट वगैरह भी आते हैं तो उस समय आप इस तरह से शरबत भी सर्व कर सकते हैं। इस तरह से हमने तीनों कैरी के ऊपर से जो हरा वाला पार्ट पूरा निकाल दिया है। अभी इसे हम काट लेते हैं। आप चाहे तो बड़े पीस में या छोटे पीस में जैसा भी काटना चाहते हैं इस तरह से काट के आप तैयार कर लें। कच्ची कैरी का शरबत आप देखेंगे बनाना कितना आसान है, पर पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और ख़ास तौर से बच्चे जब बाहर से कभी खेल के आते हैं और उनको कभी भी प्यास वगैरह लगी हो, ठंडा ठंडा बनाकर पिलाते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आता है। इस तरह से हमने तीनों कैरी में से जो कैरी का पल्प है वो निकाल लिया। जितना निकल सकता है उतना आप निकाल लें इसके ऊपर से। तो पूरा हमने निकाल लिया है। ये अभी इस बीज को हम फेंक देंगे, जो इसका पल्प है उसे पकाने के लिए रख देते हैं। पल्प को हम कुकर में डाल देते हैं। पूरी कैरी के पल्प को हमने कुकर में डाल दिया है और इसे पकाने के लिए एक कप पानी डाल देते हैं, जिससे कैरी हमारी अच्छे से पक जाएगी। और इसके ऊपर ढक्कन लगा देते हैं। अभी इस कुकर को हम गैस पे रख देते हैं और इसे दो सीटी तक पका कर तैयार करेंगे। दो सीटी में ये आराम से कैरी सभी पक के तैयार हो जाएगी। अभी हमारे कुकर की दो सीटी आ गई है, गैस को बंद कर देते हैं। इस समय मैं बता देती हूँ आपको, यदि आपका कुकर छोटा हो तो शायद आपको ज़्यादा सीटी भी लगानी पड़ती पड़ सकती है, और यदि कुकर बड़ा होता तो एक सीटी में भी पक्के तैयार हो जाती है। इस चीज़ का आप अपना आप ध्यान रखें। अभी इसे हम नहीं खोलेंगे और धीरे धीरे अपना ठंडा हो जाएगा, उसके बाद में हम खोलते हैं। भाई कुकर की भाप पूरी तरह से ख़त्म हो गई है।
इसको खोल कर देख लेते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं कैरी अच्छे से पक गई है। इसमें ये कैरी मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। देखिए कैरी कितनी सॉफ्ट हो गई है। इस तरह से कैरी सॉफ्ट हो जानी चाहिए। चाकू डाल रहे हैं, आराम से जा रही कैरी और पूरी स्मूथ हो रही कैरी। इस तरह से सॉफ्ट हो जाती कैरी, फिर इसका शरबत बहुत अच्छा बनता है। अभी इसको ठंडा कर लेते हैं। ठंडा करने के बाद में इसे पीसेंगे। कभी भी आप कैरी को गर्म नहीं पीसें, ठंडा करने के बाद ही पीसें। अभी कैरी हमारी ठंडी हो गई है, इसको आप कभी फैन के नीचे रख के जल्दी ठंडा कर सकते हैं। तो फटाफट हमने फैन के नीचे रख के इस तरह चला करके ठंडा कर लिया है। ये ठंडी हो गई अच्छी। अभी इसे पीस लेते हैं। इसे पीस करके इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। आप देख पा रहे हैं कैरी जब अच्छी पक जाती है तो उसका पेस्ट भी बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। देखिए बहुत अच्छा पेस्ट बन के तैयार हुआ है। अभी इसे हम छान लेते हैं। वैसे तो पेस्ट इसका बहुत स्मूथ बन के तैयार हुआ है, पर इसमें कोई छोटे मोटे दाने रह गए होंगे वो भी छानने से निकल जाएंगे, जिससे हमारा शरबत बहुत अच्छा बनेगा। अभी इसे छानने के लिए हमने एक बाउल लिया है और उसके ऊपर स्ट्रेनर रख दिया है। पूरा पल्प हम स्ट्रेनर में डाल देते हैं। इस तरह से छान के बनाएंगे तो शरबत एकदम अच्छा स्मूथ बन के तैयार होगा। इस तरह से हमने पूरे पल्प को छान लिया है और ये देखिए स्मूथ पल्प बन के तैयार हो गया है। अभी हम शरबत बनाना शुरू करते हैं। अभी शरबत बनाने के लिए हमने एक किलो शक्कर ली है। ये लगभग चार कप शक्कर है। हमने आधा किलो कैरी ली थी, इसीलिए हमने एक किलो शक्कर ली है। इस रेशियो का आप बराबर ध्यान रखें जब आपका शरबत अच्छा मीठा बन के तैयार होगा। अभी जो पल्प हमने निकाला है वो पल्प इसके अंदर डाल देते हैं। इसी के साथ चार कप शक्कर थी, इसलिए इसमें दो कप पानी डालना पड़ता था। एक कप पानी तो हमने इसे पकाने के लिए डाल दिया था, एक कप पानी हम और डालेंगे। और जो मिक्सी का जार में हमने पीसा था उसी के अंदर हम पानी डाल देते हैं, जिससे इसके अंदर जो कैरी लगी हुई होगी वो भी आ जाएगी। इस तरह से चला करके ये पानी इसमें डाल देते हैं। पानी का रेशियो का आप बराबर ध्यान रखें। एक किलो शक्कर के अंदर हमारे को आधा किलो पानी डालना है, मतलब दो कप हमारे को पानी डालना है। चार कप ये शक्कर थी इसलिए दो कप पानी डाल रहे हैं। अभी हम गैस को चालू कर देते हैं और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और बराबर चलाते रहेंगे। आपको चलाना ज़रूरी है क्योंकि नहीं चलाएंगे तो नीचे शक्कर चिपक जाएगी, तो शरबत आपका अच्छा नहीं बनेगा।
एक बार उबाल आ जाता है तो उसके बाद में ये शक्कर कभी भी नीचे नहीं चिपकती है, तो इसके उबाल का हम वेट करते हैं। अभी शरबत में उबाल आ गया है। इसकी चाशनी के अंदर हमें कोई तरह का तार नहीं बनाना है। जब ये हल्की चिपचिपी लगने लगे चाशनी, उस समय हम गैस को बंद करेंगे। तो इसलिए थोड़ी देर तक इसे हम आंच को धीरे कर देते हैं और धीरे धीरे आंच में इसे और उबालेंगे। इसको तीन मिनट हमने और उबाल लिया है और ये हमने धीरे आंच पे उबाला है। अभी हम दूसरी चीज़ें डाल देते हैं। अभी इसमें एक टेबल स्पून जितना काला नमक डाल देते हैं। तो गर्मी के मौसम में क्या पसीना ज़्यादा निकलता है तो हमारे बॉडी में से नमक की मात्रा कम होने लग जाती है। तो इस तरह का शरबत बनाते हैं तो उस समय थोड़ा नमक डाल देना चाहिए, जिससे वो कमी भी हमारी पूरी हो जाती है। एक छोटा चम्मच हम सादा नमक डाल देते हैं। इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से पका लेंगे। अभी इसे पकाते हुए लगभग हमारे को नौ मिनट हो गए हैं। एक बार देख लेते हैं। आप थोड़ा सा ये निकाल के हाथ में इस तरह से लगा करके आप देख लें। यदि हाथ में आपको हनी की तरह चिपकने लगे, हनी जितनी गाढ़ी गाढ़ी लगे और चिपकने लगे, उस समय गैस को बंद कर देते हैं। तो ये हनी की तरह चिपकने लग गया। इसमें कोई तार नहीं बनाना हमारे को, इसमें कोई देखिए तार नहीं बन रहा है, पर हनी जितनी गाढ़ी और चिपकने लग गई है। अभी गैस को बंद कर देते हैं। ये नौ से दस मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। एक उबाल आने के बाद में आँच को धीरे कर दे कभी भी, और धीरे आंच में इसे उबालें। और गैस बंद करने के बाद में इसमें दो टेबल स्पून जितना नींबू का रस डाल देते हैं। ये मैंने नींबू का रस आपको दो टेबल स्पून क्यों बताया, इसका रीज़न ये है कि किसी के मार्केट से कोई खरीद के लाते हैं तो नींबू छोटे होते हैं साइज में, कोई नींबू साइज में बड़े होते हैं, इसीलिए आप नींबू का रस डालें तो उसे टेबल स्पून नाप से डालें। दो टेबल स्पून रस डालेंगे तो जिस कारण से ये शक्कर है वो क्रिस्टलाइज नहीं होगी और शरबत आपका अच्छा बना रहेगा। ये कभी भी लास्ट में डालें। और नींबू एक प्रिजर्वेटिव का काम भी करता है। नींबू का रस को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। इस तरह से हमारा शरबत ठंडा हो गया है। आप देख पा रहे हैं ठंडा होने के बाद भी कितना अच्छा दिख रहा है। रेशियो आप बराबर ध्यान से डालेंगे तो अच्छा ट्रांसपेरेंट बन के तैयार होगा। देखिए कितना ट्रांसपेरेंट लग रहा है। इसमें हमने कोई तरह का कलर वगैरह नहीं डाला है। आप चाहे तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, पर कैरी का खुद का कलर ही इसका इतना अच्छा आया है कि इसमें कलर डालने का मन भी नहीं करता है। अभी मैं आपको बताती हूँ कि इस तरह का शरबत बनाने के बाद में आप कैसे सर्व करें। तो हमने दो गिलासें ली है। दो गिलासों में सबसे पहले हम बर्फ़ डाल देते हैं। बर्फ़ आप अपने पसंद के अनुसार ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। आप देख पा रहे हैं इस शरबत को मैंने कांच की बोतल में निकाला है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, बोतल को साफ धो करके सूखी होने के बाद में उस बोतल में आप निकालें। कांच की बोतल में जब निकाल के रखते हैं शरबत तो काफ़ी अच्छा रहता है। अभी दो टेबल स्पून जो शरबत हमने बनाया है वो एक एक गिलास में डाल देते हैं। ये दो टेबल स्पून हमने शरबत डाल दिया इस गिलास में, और दूसरी गिलास में भी दो टेबल स्पून शरबत डाल देते हैं। मीठा आप अपने पसंद के अनुसार ज़्यादा कम भी कर सकते हैं, पर दो टेबल स्पून शरबत सफिशिएंट होता है। अभी इसमें हम पानी डाल देंगे।
इस तरह का शरबत दिखने में भी अच्छा लगता है और पीने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। किसी को सर्व करते हैं तो उसको भी बहुत अच्छा लगता है और कोई भी गेस्ट आ जाए तो इजीली बना करके फटाफट सर्व कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं बनाने के बाद भी कितना अच्छा लग रहा है। ये शरबत कभी भी ठंडा सर्व करें, ठंडा पीने में बहुत अच्छा लगता है। हो सके तो आप बर्फ़ के एक दो पीस और डालना चाहे तो और भी डाल सकते हैं। अभी सर्व करते समय इसमें आप थोड़े से पुदीने के इस तरह से पीस तोड़ करके डाल दें, जिससे बहुत ही refreshing लगता है। और इनको अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए बहुत ही सुंदर लगता है। और एक एक पत्ती है इसके ऊपर भी रख दें पुदीने की। इस तरह से आप थोड़ा सा पुदीना डाल करके सर्व कर सकते हैं। तो पुदीना वैसे एक बॉडी के ठंडक भी देता है और दिखने में भी refreshing लगता है और पुदीने की हल्की खुशबू आ जाती है इसके अंदर, तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपको हमारे कच्ची कैरी के शरबत की रेसिपी कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। इसी तरह की अन्य रेसिपीज़ देखनी हो तो यूट्यूब पर Papa Mummy Kitchen को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.